til gur ka laddu बनाने के लिए हमने यहाँ हाफ़ के जी तिल, हाफ़ के जी गुड़, फोर टेबल स्पून मूंगफली जिसको मैंने ड्राई रोस्ट करके उसका छिलका निकाल लिया है और टू टेबल स्पून देसी घी लिया है। तिल और गुड़ दोनों का रेशियो इक्वल रहेगा। मैंने यहाँ जो गुड़ यूज़ किया है वो मेरे गांव का है, आप कोई भी गुड़ यूज़ कर सकते हैं। अब हम गैस ऑन करके एक पैन में तिल को लो मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे। इसे हमें हाई फ्लेम पर नहीं भुनना है, नहीं तो ये नीचे से जलने लगेगा। तिल बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है तो हम तिल को दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। फिर हम गैस ऑन करके कढ़ाई में टू टेबलस्पून घी ऐड करेंगे और उसे मेल्ट कर लेंगे। घी के मेल्ट होते ही उसमें हम गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ को हम ग्रेट करके या गुड़ को बारीक करके ही यूज़ करें। इससे क्या होगा, गुड़ जो है बहुत जल्द मेल्ट हो जाएगा। मैं यहाँ जो गुड़ यूज़ कर रही हूँ वो अपने घर का है और बहुत जल्द मेल्ट हो जाता है। अब हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इससे चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। गुड़ को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। अगर हम गुड़ को ज़्यादा पकाएंगे तो हमारा जो लड्डू है वो बहुत हार्ड हो जाएगा, या हम इसे कम पकाएंगे तो ये सॉफ्ट ही रह जाएगा। जब तक गुड़ मेल्ट हो रहा है तब तक ये जो मूंगफली के दाने हैं इसको हम क्रश कर लेंगे। गुड़ को हमें तब तक पकाना है जब तक इसमें झाग जैसा न दिखने लगे, या फिर हम एक बॉल में पानी लें और उसमें कुछ ड्रॉप गुड़ के डालें। अगर गुड़ पानी में फैल नहीं रहा है, सेट हो चुका है, इसका मतलब है चाशनी बन चुकी है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसमें ये मूंगफली ऐड करके इसे मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें रोस्टेड तिल ऐड करके इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस प्रोसेस को हमें बहुत जल्द करना है, नहीं तो ये गुड़ जो है सो जमने लगेगा। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। हम इसके लड्डू बनाना शुरू करेंगे। इस मिक्सचर को हमें ठंडा नहीं होने देना है। यहाँ पे हमने एक बॉल में पानी रखा है हाथों को ग्रीस करने के लिए। हाथों को पानी से ग्रीस करके ऐसे मिक्सचर को उठाएं और लड्डू का शेप दे। ये प्रोसेस आपको बहुत सावधानी से करनी होगी क्योंकि मिक्सचर काफ़ी गर्म है। अगर आपके घर में कोई और मेंबर है तो आप उनकी भी हेल्प ले सकते हैं लड्डू बनाने के लिए। ऐसे में क्या होगा कि आपका मिक्सचर ठंडा हुए बिना सारा लड्डू बन जाएगा। इसी प्रोसेस से हमें सारे लड्डू को बना लेना है।
til gur ka laddu बनकर तैयार है। आप सब इस रेसिपी को इस makarsankranti बनाकर खाएं या फिर ठंड के मौसम में भी इसे बना के खा सकते हैं। ये काफ़ी गर्म होता है। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। न्यू अपडेट के लिए नीचे दिए गए बेल बटन को प्रेस करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।